हेलो दोस्तों, अगर आपका kotak securities का डीमेट अकाउंट इनएक्टिव हो गया है या फिर इसको डोरमेंट भी बोलते हैं, और ये तब होता है जब आप kotak securities में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर लेते हैं और उसमें 12 महीने मतलब कि एक साल तक अगर ट्रेड नहीं करते हैं तो कंपनी उसको इनएक्टिव या फिर डोरमेंट कर देती है। दोनों चीज़ें एक ही हैं। कहने का मतलब ये है कि आप लॉगिन कर सकते हैं, सिर्फ उसमें कोई ऑर्डर प्लेस नहीं करेंगे। तो ऐसे ही मैंने kotak securities का अकाउंट एक साल पहले ओपन किया था और उसको यूज नहीं किया था, उसके थ्रू कोई शेयर नहीं खरीदे थे, हालांकि रेफर एंड अर्न किया था लेकिन शेयर नहीं खरीदे थे। तो कंपनी ये देखती है कि इन्होंने एक साल में कोई ऑर्डर प्लेस किया है या फिर नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो वो आपके अकाउंट को डोरमेंट कर देती है। तो ऐसी कंडीशन में अगर हमें उस डीमेट अकाउंट में दोबारा से ट्रेड करनी है, मतलब कि kotak securities में, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये दोबारा से एक्टिवेट करना पड़ेगा। और एक्टिवेट करने के लिए इसकी हमें केवाईसी करनी पड़ेगी। तो केवाईसी करने का प्रोसेस क्या है, मैं आपको बता दूं कि एप्लीकेशन में जब आप कोई भी ऑर्डर प्लेस करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर ऐसा लिख के भी नहीं आता kotak securities में कि आपका अकाउंट डोरमेंट है या फिर इनएक्टिव है। वहाँ पर लिखा आएगा कि आप सेगमेंट एक्टिवेट करिए। तो आप कोई भी ऑर्डर प्लेस करने के लिए जा रहे हैं और आपके सेगमेंट पहले से एक्टिवेट है, ठीक है, तब भी ये वही बोलेगा। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों आपको या तो कस्टमर केयर से कॉल करके कंफर्म कर लेना है कि दिक्कत क्या है। वैसे ऐसी कंडीशन में आपका अकाउंट डोरमेंट ही होता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर आपको अकाउंट एक्टिवेट करना है तो इसमें एप्लीकेशन के थ्रू नहीं किया जाता, इसका प्रोसेस अलग है। हालांकि और जो ब्रोकर हैं, जैसे कि पहले मैंने कुछ वीडियो बना दिए हैं, तो अगर आपका कोई डीमेट अकाउंट है तो आप देख लेना, ये मैं कुछ वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, तो आप इनको एक्टिवेट कर सकती हैं। और अगर आपका कोई दूसरा डीमेट अकाउंट है तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, तो उसका भी मैं प्रोसेस बता दूंगा कि दूसरे डीमेट अकाउंट को किस तरीके से एक्टिवेट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको kotak securities का डीमेट अकाउंट एक्टिवेट करना है तो इसके लिए आपको व्हाट्सअप के थ्रू प्रोसेस करना रहता है। तो व्हाट्सअप नंबर भी मैं आपको दिखाऊंगा, सारी जानकारी अब मैं आपको स्क्रीन पर दिखाने वाला हूं, बने रहें इस वीडियो में एंड तक। तो सबसे पहले मैं आपको व्हाट्सअप नंबर दिखा देता हूँ। तो ये नंबर है double seven three eight nine five time eight. तो आप इस नंबर को अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल में सेव कर लीजिए। फिर इसके बाद आपको मैसेज करना है। मैसेज में सबसे पहले आपको क्या बोलना है, हाई बोलना है। फिर इसके बाद ये वर्चुअल असिस्टेंस यहाँ पर माया है kotak securities की तरफ से, ये बोल रही है कि आज मैं आपको कैसे हेल्प करूँ। साथ ही इसने हमें कुछ ऑप्शन दिए हैं, ये काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, तो हमें ये तीसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना है अपडेट अकाउंट का। तो अपडेट अकाउंट का हमने ऑप्शन यहाँ पर ये तीन नंबर दबा दिया, फिर इसको भेज दिया। अब इसके बाद यहाँ पर इसने हमें और ऑप्शन सजेस्ट किए। तो अब इसमें मैं क्या करना चाहता हूँ, तो इसमें नवे नंबर पर लिखा हुआ है अकाउंट रीएक्टिवेशन, तो मैंने यहाँ पर नौ नंबर दबा दिया। अब ये बोल रहा है कि आप हमें अपने एड्रेस का जो पिन कोड है वो भेजिए, तो हमने इसको पिन कोड भेज दिया है। अब इसके बाद जो हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर हमें ओटीपी रिसीव हुआ था और ये ओटीपी मेल पर भी रिसीव होता है, तो मैंने देखकर इनको ये ओटीपी दे दिया, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अगर हम ओटीपी इनको पढ़ के दे रहे हैं, ठीक है, तो ये ओटीपी kotak security की तरफ से आया था। तो आप कोई ऐसे होता क्या दोस्तों, जब आप ये नंबर मैंने बताया है, अगर आप यहाँ से नहीं लेते हैं और आप नंबर गूगल वगैरह आप ऐसे सर्च कर लेते हैं तो वहाँ पर भी आपको ऐसे फेक नंबर मिल सकते हैं और वो आपसे कोई दूसरा ओटीपी बैंक वगैरह का भेज के ले सकते हैं, ठीक है। तो आप इस चीज़ को कंफर्म कर लें कि ओटीपी आपको kotak security की तरफ से ही आ रहा है। तो मैंने इनको ओटीपी दिया है, तो फिर इन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को नोट कर लिया है और इन्होंने बोला है कि जल्दी आपसे एक एक्सपर्ट कनेक्ट होगा, ठीक है। अगर आपकी कोई हेल्प चाहते हैं तो उसको टाइप करिए। फिर इसके बाद इनको असिस्टेंस मिलानी है तो ये माफ़ी वगैरह मांग रहे हैं, अपोलो की यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर इसके बाद मुझे दस बजकर उनतीस मिनट पर मैसेज आया है, you are connected to agent Govind, ठीक है। फिर मैं गोविंद से कनेक्ट हो गया हूँ। फिर इसके बाद गोविंद ने बोला है गुड मॉर्निंग, और यहाँ पर ये बाकी की चीज़ें लिखी हुई है और इन्होंने बोला है कि मैं गोविंद हूँ और जो पिछला प्रोसेस है तो मुझे बताइए, मतलब कि तो यहाँ पर दोस्तों मैंने क्या किया था, मैं उस टाइम पर फ्री नहीं था, तो इन्होंने मुझे मैसेज किए, मैंने मैसेज नहीं देखे हैं क्योंकि मैंने इनको पहले मैसेज नौ बज के उनचास अड़तालीस मिनट पर किया है, ठीक है। लेकिन फिर इन्होंने मुझे दस बजे बैक किया तो उस टाइम पर मैं फ्री नहीं था, तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसके बाद मैंने इनको एक बजकर ग्यारह मिनट पर मैसेज किया है, hello now I am available, मतलब कि अभी मैं उपलब्ध हूँ, ठीक है। तो इसके बाद ये दूसरी एजेंट है, क्योंकि उस टाइम पर वो फ्री था तो कंपनी ने मुझे वो सजेस्ट कर दिए। अब इस बार मुझे ये हेतवी से कनेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि मैं ये हूँ और बाकी की चीज़ें इन्होंने नाम वगैरह बताया। फिर बताया कि मुझे पिछला जो आपका क्या बात हुई है, ठीक है, तो वो आप हमें बताइए। तो इन हमने इनको बोला कि मैं अपना अकाउंट रीएक्टिवेट करना चाहता हूँ। फिर इन्होंने मुझे कोई रिप्लाई नहीं किया तो मैंने हेलो किया। फिर इन्होंने यहाँ पर मुझे बोला हुआ है कि आप क्या करिए, अकाउंट रीएक्टिवेट करने के लिए आ, पहले कंफर्म कर लीजिए कि आपकी बाकी की चीज़ें चेंज तो नहीं हुई है, जैसे कि KYC detail, PAN card या फिर एड्रेस या फिर बैंक अकाउंट नंबर या फिर ईमेल आईडी। तो मैंने कहा कि इसमें से हमारा कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, जैसा कि तैसा है। फिर यहाँ पर इन्होंने लिखा है we request to share the recorded video, मतलब कि ये हमसे एक रिकॉर्डिंग करके वीडियो मांग रही है और ये बोल रहे हैं कि yourself holding your original PAN card, original PAN card हाथ में पकड़ना है और बोलना है नाम, PAN card number on video and also mention. देखो आपको बोलना है मेरा नाम मानसिंह राठौर है, मेरा पैन कार्ड नंबर ए है और फिर बाद में बोलना है I want to activate my account, और वीडियो का साइज होना चाहिए दस एम बी से कम। तो अगर आप इसको इंग्लिश में ही बोलना चाहते हैं तो बोलेंगे my name is Mansingh, my PAN card number, और फिर इसके बाद आप सीधा ये बोल देंगे I want to activate my account, क्योंकि वीडियो का साइज इन्होंने दस एम बी से ज़्यादा नहीं रखा है, ठीक है। तो दस एम बी में हमको सब कुछ बोलना है, तो वीडियो हम यहाँ पर कम से कम रिकॉर्ड करें तो वही बेटर रहेगा। तो हमने क्या किया था, ये वीडियो रिकॉर्ड किया था दस सेकंड का हो गया था, लेकिन हमने एडिट करके इनको सिर्फ चार सेकंड का भेजा और मैंने बोला कि दिस इज़ परफेक्ट. लेकिन इस वीडियो में मैंने कुछ गलती करी थी, मैंने अपना पैन कार्ड नंबर नहीं बोला था और साथ ही इसमें पैन कार्ड नंबर क्लियर दिख नहीं रहा था, ठीक है। तो वीडियो मतलब कि कहीं अच्छी जगह पर जाके रिकॉर्ड करना था जहाँ पर उजाला सही आ रहा हो, ठीक है। तो इन्होंने फिर मुझे बोला है कि आप वीडियो में नाम नहीं बोला है, ठीक है, पैन कार्ड नंबर नहीं बोला है, और ये पैन कार्ड का जो नंबर है तो वो दिख भी नहीं रहा है। तो आपको क्या करना है, एंड में जाके जूम करना है, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि आप बोल दीजिए, बोलने के बाद पैन कार्ड को थोड़ा कैमरे के पास लाइए ताकि अच्छे तरीके से दिख जाए। तो फिर मैंने इनको ये नौ मिनट का वीडियो वीडियो भेजा है लास्ट में, ठीक है, सॉरी नौ सेकेंड का। तो फिर इसके बाद ये वीडियो यहाँ पर मेरा मतलब कि सही रिकॉर्ड हो गया है, तो इन्होंने ले लिया है। फिर इसके बाद ये बोल रहे हैं also please confirm your income range from following, मतलब कि आपकी इनकम कितनी है तो वो ऑप्शन आप सिलेक्ट करिए। तो मैंने यहाँ पर बी सिलेक्ट कर लिया है, और ए भी सिलेक्ट कर लेता तो भी कोई दिक्कत नहीं है, सी भी सिलेक्ट कर लेता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ये उतनी चीज़ें यहाँ पर अच्छे तरीके से मतलब कि ध्यान नहीं दिया जाता है, पर फिर भी आपकी जितनी है आप उतनी सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर ये बोल रहा है काइंडली वेरीफाई, मतलब कि इन्होंने एक कोड भेजा है हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, ठीक है। तो हमने इस, इनको यहाँ पर एक कोड भी दे दिया है। फिर इसके बाद इन्होंने बोला है thank you for sharing the verification code, we have successfully proceed the request, मतलब कि अब यहाँ पर जो मेरा रिक्वेस्ट था, ठीक है, तो वो सक्सेसफुली सबमिट हो गया है और इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है। अब ये बोल रहे हैं कि आप यहाँ पर appreciate your patience and cooperation, और ये बोल रहे हैं कि आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा एक से लेके दो वर्किंग डेज में, ठीक है। तो आज तो दोस्तों संडे है और ये प्रोसेस मैंने कल कर दिया था, ठीक है। तो अब यहाँ पर मुझे क्या है कि मंडे या फिर ट्यूजडे तक वेट करना होगा, ठीक है। तब इसके बाद हमारा अकाउंट Reactivate हो जाएगा, फिर हम इसमें ट्रेड वगैरह कर सकते हैं। फिर इसके बाद ये वही चीज़ें जो प्रोसेस इनका होता है कि फीडबैक वगैरह दे दीजिए, तो वो चीज़ें हैं। बाकी का प्रोसेस दोस्तों मैंने आपको बता दिया है।
तो इस तरीके से आप Kotak Securities के डीमेट अकाउंट को Reactivate कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए और अभी आप हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।